हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिशा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Dishakikitchen में। पहले तो आप इस डेजर्ट को देखिए फ्रेंड्स, इस डेजर्ट को मैंने ब्रेड से बनाया है, है ना टेम्पटिंग। जितना ये देखने में अच्छा है उतना ही इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। तो सबसे पहले मैंने गैस को ऑन कर दिया है और पैन को चढ़ा दिया है गैस के ऊपर, जिसमें मैंने डाल दिया है एक कप दूध। इस टेस्टी और माउथ वाटरिंग डेजर्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है फुल क्रीम दूध का। आपके पास जो भी दूध अवेलेबल हो आप वो उस दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध को मैंने बढ़िया से उबाल लिया है, बिल्कुल कम आंच पर हमें दूध को अच्छे से पका लेना है। जैसे जैसे दूध पकता जा रहा है हमारा दूध भी एकदम बढ़िया से गाढ़ा होता जा रहा है। दूध को बढ़िया से उबल जाने के बाद मैंने डाल दिया है आधा कटोरी चीनी। मिठास के लिए मैंने यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल किया है। साथ ही अपने मिठाई के फ्लेवर को और बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है आधा छोटा चम्मच इलायची के पाउडर का। इलायची के पाउडर डालने के बाद बढ़िया से मैंने दूध को अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसको एक उबाल आने तक मैं पका लूँगी ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए और इलायची का फ्लेवर हमारे दूध में बढ़िया से आ जाए, ताकि हमारी मिठाई बहुत टेस्टी और रिच बनकर तैयार हो। जिस कप से मैंने पहले दूध लिया था उसी कप से मैंने आधा कप से भी कम दूध ले लिया है और मैंने उसमें डाल दिया है दो चम्मच कस्टर्ड और अच्छे से दूध में मैंने इसको मिक्स कर लिया है ताकि कोई लम्स ना रहे। दूध को भी हमें ढंग से चला लेना है ताकि दूध हमारा जल ना जाए पैन में। अब कस्टर्ड मिक्स होने के बाद इसको हमें दूध में ऐड कर देना है और दूध को हमें लगातार चलाते रहना है। बिल्कुल कम आंच हमें कर लेनी है गैस की ताकि हमारा कस्टर्ड और मिल्क बढ़िया से मिक्स हो जाए और अच्छे से कस्टर्ड पक भी जाए। कच्चा नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स, कस्टर्ड को बढ़िया से हमें इसको पका लेना है। थोड़ी देर बाद आपको पता चलेगा, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकने में, थोड़ी ही देर में हमारा दूध बढ़िया से एकदम गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, कस्टर्ड भी हमारा बढ़िया से पक करके तैयार हो गया, एकदम गाढ़ा हो गया है। अब इसमें मैंने डाल दिए हैं कुछ कटे हुए बादाम। बादाम का टेस्ट इस मिठाई में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स। अब मैंने एक ले लिया है बाउल जिसमें मैंने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है कस्टर्ड को, जब तक हम बाकी की और सारी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है प्लेन ब्रेड। ब्रेड की साइड्स को मैंने बढ़िया से कट कर लिया है। प्लेन ब्रेड की हमें ज़रूरत पड़ेगी इसमें, इस रेसिपी में। तो इस तरीके से हमने ब्रेड की साइड्स को काट करके अलग कर लिया है। मैंने लिए हैं यहाँ पे छः पीस ब्रेड के। अब मैंने लिया है एक कटोरी में दूध, उसमें मैंने डाल दिया है मिल्क पाउडर। दो छोटे चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है मिल्क पाउडर, एक चम्मच मलाई और एक चम्मच मैंने डाल दिया है इसमें चीनी। तो इसमें अच्छे से घुल नहीं पा रहा था, मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है। इस तरीके से हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ब्रेड के स्लाइसेस को मैंने इस तरीके से काट लिया है। ए, दो ब्रेड में से मैंने इसमें से आठ पीस कट करके तैयार कर लिए हैं। इस तरीके से सारे आपको पीस काट लेने हैं और जो मैंने एक मिक्सचर बना के रखा था उसको मैंने बढ़िया से ब्रेड के बीच में लगा दिया है और फिर से इनको बंद कर दिया है ताकि हमारी ब्रेड की मिठाई, जो हम मिठाई बनाने वाले हैं, वो एकदम सॉफ्ट और एकदम जूसी बन के तैयार हो। तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं। मैंने और ब्रेड में इस तरीके से लगा करके काट कर तैयार करके रख दिया है अपनी मिठाई। और अब मैं इसको कर दूँगी डिप। जो बचा हुआ दूध का मिक्सचर हमने तैयार किया था उसमें हमें बढ़िया से ब्रेड को चारों तरफ से डिप करके रख देना है ताकि हमारी मिठाई एकदम अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से सॉफ्ट हो जाए और हमें खाने में एकदम से टेस्ट बढ़िया आए। अब ऊपर से डाल देंगे जो बना हुआ कस्टर्ड था, ठंडा हो चुका है बढ़िया से। अब उस कस्टर्ड को मैंने सारे पीसेस पे डाल दिया है और इसके ऊपर से सजाने के लिए मैंने रख दिए हैं कुछ बादाम और थोड़े-थोड़े मैंने इसके ऊपर रख दिया है पिस्ता। डेकोरेशन आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। डेकोरेशन तो आप जितनी अच्छी कर सके उतनी ही बढ़िया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी मिठाई बन करके तैयार है। इतनी टेस्टी और टेम्पटिंग हमारी मिठाई बन करके एकदम बढ़िया सी तैयार है। आप इसको जब मर्जी बनाएं, अगर आपके घर में मेहमान अचानक से आ जाएं, कुछ मीठा खाने को ना हो, तो आप इस मिठाई को 10 मिनट के अंदर अंदर बना करके तैयार कर सकते हैं। मेहमान आपकी तारीफ़ें करते थकेंगे नहीं। आप चाहें तो इस मिठाई को ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको फ्रिज में रख करके ठंडा होने के बाद सर्व करें। बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग मिठाई हमारी बन करके तैयार है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर से करें कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.